अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होती है उदाहरण के द्वारा आज हम समझने वाले हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चाहे आप प्रीवियस ईयर यानी कि पिछले साल के आप पेपर उठा के देखोगे ना, किसी एक साल दो साल पहले के भी, तो उनमें भी आपको अवक्षेपण अभिक्रिया जरूर मिलेगी। तो आइए जानते हैं क्या है वास्तव में अवक्षेपण अभिक्रिया और इसका क्या एग्जाम्पल है। तो देर नहीं करेंगे, वीडियो को जल्दी से लेके चलेंगे कॉपी में और अच्छे से इसका आंसर समझेंगे।
यहाँ पर देखिए अवक्षेपण अभिक्रिया को समझने से पहले ये दो यहाँ पर मैंने सूत्र लिखे, इनके नाम आप जान लीजिए, ठीक है। ये है आपका सिल्वर नाइट्रेट, क्या है? सिल्वर नाइट्रेट, और इसका नाम आप शायद जानते भी होंगे, एन ए सी एल का मतलब होता है सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। और ये जो दोनों हैं ये विली, विलयन अवस्था में है। विलयन का मतलब होता है कि ये घुलनशील अवस्था में है, ठीक है, ठोस अवस्था में नहीं है, ना कहीं गैस में ना द्रव में है, केवल किसमें? विलयन में है। अब जब इन दोनों को हम आपस में क्रिया कराएंगे तो ध्यान से देखना आप, ठीक है, ऑटोमेटिकली समझ में आएगा आपको सारी चीज़ें, आपको केवल ध्यान से देखना है। क्या नाम बोला मैंने इसका? सिल्वर नाइट्रेट। कौन सी अवस्था में है बोल दीजिए? ए क्यू में है, plus N A C L है, ये भी ए क्यू अवस्था में यानी कि विलयन अवस्था में है। तो यहाँ पर ये दोनों को जब रिएक्शन करी हमने तो ये क्या है, एक तरह के आप अभिकारक हैं, क्योंकि जो अभिक्रिया में भाग लेते हैं वो क्या बनते हैं, अभिकारक है। और कौन से हैं, विलयन अवस्था में है, ठीक है। तो जब दो अभिकारक विलयन कौन से हैं, विलयन अवस्था वाले हैं, तो जब दो अभिकारक विलयन आपस में अभिक्रिया करते हैं और अभिक्रिया करने के बाद इन्होंने जैसे अभिक्रिया की तो इन्होंने सिल्वर क्लोराइड बनाया ए जी सी एल, क्योंकि इसका धनायन है ये और इसका ऋणायन, इसका धनायन, इसका सॉरी ये, ये इसका धनायन है, ये इसका ऋणायन, ये धन है आगे वाला, पीछे वाला ऋण है, ये इसका धन है, ये ऋण है, ठीक है। तो आप गौर से देखो कि ए जी है, इसके पास ऋण कौन आया है, सी एल आया, और इस एन ए के पास कौन जाएगा, ऋण वाला, एन ओ थ्री। तो इसको तो पहले लिख देते हैं, क्या लिखा है, N A N O three. तो ये तो विलयन अवस्था में ही है वापस, क्या नाम बना इसका, सिल्वर नाइट्रेट हो गया। ये क्या हो गया अब, सॉरी सॉरी आपके बाल पर क्या जाएगा ये सोडियम नाइट्रेट, क्योंकि एन ए का मतलब है सोडियम और नाइट। ये तो अभी भी विलयन अवस्था में है, लेकिन ये जो ए जी सी एल है ना, ये अविलेय ठोस उत्पाद बन गया। क्या बन गया, अविलेय ठोस, और हम कहते हैं इसको उत्पाद, इस वाले हिस्से को।
ठीक है, तो आप गौर से देखिए अब क्या हुआ वास्तव में इसमें। तो जिसमें क्या हुआ है कि दो अभिकारक विलयन आपस में अभिक्रिया करते हैं और एक अविलेय ठोस उत्पाद बनाते हैं, तो इस तरह की अभिक्रिया ही कहलाती है आपकी अवक्षेपण अभिक्रिया। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है, समझाने का प्रयास किया कि अवक्षेपण वास्तव में क्या है कि जब कोई भी दो अभिकारक विलयन आपस में क्रिया अभिक्रिया करेंगे और करने के बाद में एक अविलेय ठोस उत्पाद बनाते हैं, तो उस विलयन में उस ठोस के कण अव-, अवक्षेपित हो जाते हैं। बस इसे ही अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। यह आपका एग्जाम्पल है।